हाई गाई वेलकम बैक तो मैं चानल फूड एंद फेस हैस्टेग हाव तो इंप्रूव योसेल्फ की सीरीज में एक और वीडियो के साथ मैं आप सब लोगों के लिए प्रेजंट हूं आप सब लोग मेरी मोटिवेशनल वीडियो को इतना सारा प्यार देते हैं इतनी सारी कमे अरह किए ब्लीविशनल वीडियो को मेरे सब्सक्राइबर ने मैं डिमांड किया तो मुझ वीडियो तो नाम नहीं मैं ले रही हूँ वह समझ जाएंगी उन्हें मुझे कमेंट किया था कि आम आप यह वीडियो बनाएं उनकी कमेंट अं वो दू आए आप लोग समझ पार ह भी सब तो में आप दोगे होंगे जिससे आप नफरत करते हैं जो आपके सब्चनि बात से किरें तो आपको बात स्क्रावी सुथ START Halo उसकी जो reality है उसके thoughts आपके माइंड पर आलवेज नहीं आए उसके लिए हम क्या करें सबसे पहले तो मैं ये वीडियो के लिए थाइंस अलोट आपने माम ये वाली कमेंट की ये एक्शली प्रॉब्लम सबकी ही रहती है और इससे मैं भी पास आउट हो चुकी हूँ तो ये बहुत important topic है तो प्लीज ये वाले वीडियो को end तक देखें सबसे पहले मैं आपको बताना चाहती हूँ कि वह बोलते हैं जिससे हम नफरत करते हैं उसी को हम जादा याप करते हैं Am I right? Please comment down Yes, हम जिसको नफरत करते हैं तो उसी के ही बारे में always सोचते रहते हैं उसने ऐसा किया था मैंने उसको reply नहीं किया उसको reply करती तो शायद वो ऐसे मुझे repeat जवाब नहीं देती हां उसने ऐसा कि आप मैं क्या करूँ अभी वो next time फोन करें कि तो मैं क्या करूंगी ब्ला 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 हमारा माइन चलता ही रहता है तो एक्चली हम उससे बहुत याद करते हैं जिसे हम नफरत करते हैं यह नेचरली रूल है गॉड का अब आपसे लोगों को एक सजिशन देना चाहूंगी कि आप अपनी लाइफ में इतनी भी किसी से नफरत ना करें कि आप इतना सारा सोचे और इतना नेगेटिव सोचे कि उसकी कोई लिमिट ही नहीं हो तो देखो पर्टिकुलरली कोई भी रीजन हो सकता है अगर आप किसी से नराज है किसी के साथ आपकी लडाई हुई है उसके बार में आपने इतनी माइन पर चाया हूँआ है तो उसके लिए स बातों में इतनी भी उलज नहीं जायें कि self-respect हम अपनी खोदें छोटी-छोटी बातों की वज़े से हम लड़ाई नहीं करें तो आप find out कीजे हम दोनों के बीच में कौन से reason की वज़े से हम दोनों के बीच में जगणा हुआ है क्या reason है क्या वो मेरी गलती है क्या यह दोनों की गलती है तो प्लीज आप यह बात को सौट आउट करने का सोचे और जल से चल पटावट से फोन लगा के उनसे बात कीजे और उनको बोलिए के हां last time हम मारे बीच में यह वाली बात हुई थी I feel हम दोनों ने बहुत ही over the act कर द करते हैं मैं 110 परसंट शौर बोलती हो अगर आप प्यार से किसी से दो बोल भी बोल देते हैं तो पहले वाला जो भी गुस्ता था ना सब जीरो हो जाता है तो प्लीज आप इतनी बीन अफरत ना करें पहले आप रिलेशन्शिप को सुदारने की ट्राय करें क्यूंकि गुस यह भी नफरत नहीं होनी चाहिए कि वह नफरत का बदला लेने के लिए हम बहुत ही गंदे से गंदे काम करें यह अपने माइन को डिस्टर्ब करें यह हम अपने गोल को बोल जाए क्यूंकि इन सब बातों में हमारा माइन बजी रहता है तो हम हमारे काम पर फोकस नहीं कर आते हैं हमें जो एक्चल अचीव करना है वह चीज फिर अमारे लिए इंपर्टन नहीं होती है फिर हमारे लिए इंपर्टन होता है कि कैसे हम उसको नीचे करें कैसे मैं खुद को अच्छा दिखाए इतना वीडियो देखके शायद मेरी वह सब्सक्राइबर थोड़ा सा मे आप नहीं कर सकती हूं या मैं आगे जाके उसको प्रपोजल नहीं दे सकती हूं फोर पैच अच्छा सामने वाले की गलती आए और आपको उसके बारे में नहीं भी सोच रहे है वह चीज के लिए वह सबसे ज़्यादा फिर आपको आपके माइन का जो कंट्रोल है आपके ही होना चाहिए उसके लिए आपको आपके काम पर फोकस करना पड़ेगा ठीक है अगर आपके माइंड में भार वही परसंट के थोट्स आ रहे हैं तो इप मेंस आप उसके साथ अच्छे relationship में हैं आप उस relationship को और maintain करना चाहते हैं आप ही चाहते हैं को relationship बन जाए अगर आप इसका पार बरे अच्छिट्चिब बन जाए अगर आपके बारे में ज्यादा आपके लाइफ में वह फोकस काम कर से तो भी आपके मांननेट में पर ख्याल आता है तो थोड़े टाइम के लिए मुजिक सुनिये यह जो आप काम करें उसको पॉस करके दो मिनट के लिए आखे बन करके मैडिटेशन आप कर सकते हैं हर दुखका इलाज मैडिटेशन मैडिटेशन से बहुत सारे आपकी प्रॉब्लम सौल हो जाएंगी ठीक है आप मेरी बातों को रिलेट कर पा रहे हूं बस मैं आप सब लोगों को यही बोलना चाहती हूं कि आप अपने काम पर फोकस करें इन सब बातों को इतनी सारी इंप्रोटन्स नहीं दे हां अभी यहां पर कुछ लोग मेरी इस बात को इस वे में भी ले सकते हैं आपकी गलती ना भी हो तो भी आप सौरी बोले मैं ऐसा नहीं बोल रहे हूं अगर आपके लिए वह रिलेशन्शिप बहुत इंपर्टन्ट है जो घून की रिलेशन्शि नहीं है तो अगर आप ज़्या लात जाते हैं आप जन्यानति में मैंने मादना भी ँदूसा भी तो चाहतीं किया नहीं है प्लीज लीव वह बात को प्रेमाइंड से निकालो जबी आपके माइंड में यह सब बाते हैं फर वाइल जिस लीव अवरीटिंग एंड डू मैडिकेशन फर 10 मिनिट्स टीक है जो आप जुसका में आपको मज़ा आता हो जिसका में आपका इंट्रेस्टों आप उसको कर लें यह हो गया अभी मैं next suggestion आप सब लोगों को देना चाहूंगी life में सबके साथ problems होती हैं सबके साथ कभी ना कभी लडाई हो जाती है वह क्यों होती है तो एक suggestion आप सब लोगों के लिए मेरे friends के लिए किया आप कोई भी relationship में हो लाइक आपकी neighborhood में आपका किसी के साथ relationship है school में college में working जहां पर आप काम करते हैं जहां पर जॉब करते हैं किसी के साथ भी relationship में घुस नहीं जाएं बिल्कुल नहीं उपर उपर से चलें आपको आपकी किसी के साथ friendship है उपर उपर से hi hello किया deep आप किसी की भी चीज में जाओगे तो definitely problem create होनी ही है जैसे के वह भोलते है ना आग पानी और गुरू इन तीनों चीजों के deep में नहीं जाते हैं नहीं तो problem create होती है in the same way मैं आपको suggestion देना चाहूंगी किसी भी चीज किसी भी relationship में आप deep नहीं जाएंगे उपर उपर से चलेंगे hi hello hello relationship रखेंगे तो आपकी life में कभी problem नहीं आएंगी अभी मैं आपको यह वाली जो बात है किसी की relationship में आप deep नहीं जाएं मैं आपको example देखेंगे समझाती हूं for example हम किसी party में जाते हैं बहुत ही अच्छी वाले कपड़े पहन के जाते हैं और अच्छी से तयार हो के जाते हैं हमारी friends भी सबाते हैं तो सबसे party हुई सबसे मिल सबसे ही चुले हाई हलो किया enjoy किया dance किया घर आगे वह बात का फिर discuss होना ही नहीं चाहिए अगर आप वह चीज के डीप में जाओगे के दीपा ने यह पहना था वह कैसी लग रही थी या उसने यह वाला पर्स लिया था वह उस पर सूटनी हो रहा था पूर चीप लिया था या तो कोई और भी पार्टी के रहे लिए और कोई भी आप discuss किसी के साथ करेंगा जो चीज हो गए उसके बार में discuss करने से क्या मलेगा आमको कुछ भी नहीं पार्टी हो गई enjoy क्या that's it बात खतम move on अपने काम के और बढ़ो जो पास्क में हो चुका है उसको discuss करने से कुछ मेरे कहने का वही मतलब है उपर-उपर से हर activity में active रहो किसी के साथ deeply indulge नहीं होंगे तो well and good आपकी life और सब कुछ आपका mood आपको गुसा भी कमाएगा सब अच्छा रहेगा hopefully आज के इस वीडियो से मेरी subscriber को उनका answer मिल गया होगा स्टिल आपको कोई भी problem है आप मुझे मीचे comment section में बता सकते हैं या तो instagram पे DM भी कर सकते हैं यह मेरे instagram id ठीक है मैं आपसे ब्लोग से मेरे next video में में मेलती हूँ till then bye bye love you and take care bye guys